नमस्कार, मार्केट रडार में आपका स्वागत है। सबसे पहले कोटक बैंक के नतीजों पर फोकस कीजिए। अनुमान से अच्छे नतीजे आते हुए देखने को मिल रहे हैं। मुनाफे का आंकड़ा 1724 करोड़ से बैंक का मुनाफा जो है बढ़कर 2180 करोड़ पर सालाना आधार पर जाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो मुनाफे के फ्रंट पर नंबर्स पॉजिटिव हैं। ग्रॉस एनपीएस की अगर बात करें, कटौती यहां पर देखिए आप, ग्रॉस एनपीए 2.7% से घटे हैं 2.5% पर तिमाही दर तिमाही आधार पर ग्रॉस एनपीए आते हुए दिखे हैं। प्रोविजन 408 करोड़ से घटकर 369 करोड़ पर जाते हुए दिखे हैं। वहीं नेट एनपीएस की अगर बात करें, यहां पर भी कटौती 796 करोड़ से घटकर 264 करोड़ पर फिलहाल तिमाही आधार पर यहां पर ये आंकड़े आते हुए दिखे हैं। On the face of it numbers positive हैं और अनुमान से भी बेहतर हैं। इस बीच एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ गए हैं। हमारे साथ LKP Securities के senior technical research analyst Rohit Singre जुड़े हैं। रोहित, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आपका Zee Business पर। कोटक बैंक के नंबर्स अच्छे आ रहे हैं, अनुमान से भी अच्छे हैं, सालाना आधार पर इनके मुनाफे में भी बढ़त देखने को मिली है। आपकी राय क्या होगी करंट लेवल्स को देखते हुए?
Good afternoon Mansi. I think मुझे लग रहा है कि देखिए ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो काफी बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर है। एक काफी अच्छे सपोर्ट से एक स्ट्रॉन्ग पुल बैक हम लोग को देखने को मिला है रिसेंटली। तो मुझे लग रहा है कि जब तक 1340 के ऊपर ये स्टॉक है इंट्राडे लिहाज से और पोजिशनल लिहाज से भी, तो मुझे लग रहा है कि वापस एक बार 1400 के लेवल हम लोग टच कर सकते हैं। तो बाय करने की सलाह रहेगी, एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स को होल्ड करने की सलाह रहेगी। आपका जो ओवरऑल स्टॉप लॉस रहेगा 1340 का रहेगा और ऊपर की तरफ पहला टारगेट जो रहेगा 1400 का रहेगा, उसके ऊपर निकलेगा तो 1440 तक का ही वो हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल चार्ट काफी बेहतरीन है, बने रहे, 1340 का स्टॉप लॉस लगाए।
ओके, चलिए इस बीच बाजार की बड़ी बातें एक बार आपको बता देते हैं। दिन के निचले स्तरों पर बाजार में ट्रेड है। निफ्टी आप देखिए 11,774 के स्तर पर 153 अंकों की बिकवाली दिखाते हुए बैंक निफ्टी में गिरावट हावी होती हुई एक बार यहां पर आप देखिए 503 अंकों की गिरावट के साथ 24,000 के नीचे गिरता हुआ 23,971 के स्तर पर फिलहाल। रोहित, एक बार मेटल स्पेस को देखिए, सबसे ज्यादा गिरावट अगर आज कहीं हो रही है तो मेटल और ऑटो स्पेस की तरफ से ही हो रही है। भारी गिरावट के साथ इन दोनों ही सेक्टर्स में ट्रेड हम देख रहे हैं। मेटल स्पेस में आप देखिए लाल निशान के साथ कारोबार और सबसे ज्यादा गिरावट जेएसपीएल, हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू स्टील जैसे शेयरों में है। आपकी राय क्या होगी?
बिल्कुल मानसी, दो पैक में ज्यादा हम लोग प्रेशर देख रहे हैं। स्पेसिफिकली निफ्टी मेटल की अगर मैं बात करूं तो एक evening star kind of candle pattern जो है डेली चार्ट्स पर बन रहा है। मुझे लग रहा है कि थोड़ा और पैनिक हम लोग देख सकते हैं। मुझे लग रहा है कि अगर सपोर्ट्स की बात करूं तो 2300 के करीब करीब निफ्टी मेटल के अंदर काफी बेहतरीन सपोर्ट है, वहां पर बाय रिकमेंडेशन रहेगा। एज ऑफ now थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए। स्टॉक स्पेसिफिक अगर मैं बात करूं तो जेएसडब्ल्यू स्टील, हिंदाल्को, ये स्पेसिफिकली जेएसडब्ल्यू स्टील मुझे लग रहा है कि डिप में खरीदारी करने का चांस मिल सकता है। एज ऑफ now avoid करके चलना चाहिए। कोई भी डिप आए वापस हम लोग रिव्यू करेंगे। अगर मैं मेटल इंडेक्स की बात करूं तो 2300 का एक काफी बेहतरीन सपोर्ट है, वहां पे हम लोग को रिव्यू करना चाहिए। मुझे लग रहा है कि जो गिरावट है वहां पर जाके एक बार कहीं ना कहीं रुकते हुए दिखेगी आपको। तो 2300 का काफी बेहतरीन सपोर्ट है निफ्टी मेटल के अंदर।
बिल्कुल रोहित, हीरो मोटोकॉर्प इस स्टॉक को देखिए, यहाँ पर निफ्टी 50 इंडेक्स में सबसे ज्यादा गिरावट हावी होती हुई देखने को मिल रही है, करीब 6.5% तक की बिकवाली और पिछले 5 महीनों में बिगेस्ट सिंगल डे ड्रॉप यहाँ पर स्टॉक ने देखा है। हीरो मोटोकॉर्प पर आपकी राय क्या होगी?
मानसी, I think मुझे लग रहा है कि देखिए फ्रेश शॉर्ट एज ऑफ नहीं करना चाहिए because already stock काफी टूट चुका है, 6-6.5% ऑलरेडी नीचे है। और मैं अगर सपोर्ट्स की बात करूं तो 2900 का काफी बेहतरीन सपोर्ट है हीरो मोटोकॉर्प के अंदर। अगर 2900 भी अगर टूट जाता है तो फिर हम लोग वापस से एक 50-100 रुपए का फॉल हीरो मोटोकॉर्प के अंदर देखने को मिल सकता है। तो मुझे लग रहा है कि कोई भी उछाल आती है तो वहां पर आपको शॉर्ट्स के मौके ढूंढने चाहिए। करंट लेवल्स पर शॉर्ट्स ना करें, बट एग्जिस्टिंग शॉर्ट्स को होल्ड करके चल सकते हैं। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा अभी करंट लेवल से वो रहेगा 2960 का, तो 2960 के स्टॉप लॉस से आप अपने एग्जिस्टिंग शॉर्ट्स होल्ड करके चल सकते हैं। अगर किसी को शॉर्ट करना है तो थोड़ा उछाल का इंतजार करें। 2900 के नीचे अगर ये स्टॉक जाता है तो एक वापस से हम लोग को 50 से 100 रुपए का फॉल देखने को मिल सकता है हीरो मोटोकॉर्प के अंदर। स्ट्रक्चर कहीं ना कहीं डेंट लगा है स्ट्रक्चर को, थोड़ा वीक स्ट्रक्चर हो चुका है हीरो मोटोकॉर्प का।
बिल्कुल रोहित, टाटा मोटर्स कल नतीजे आने वाले हैं। अनुमानित समय बाजार बंद होने के बाद नतीजे आने का है और नतीजों से ठीक पहले आज ही हम कॉशियस ट्रेंड देख रहे हैं। ऑफ कोर्स बाजार की गिरावट भी है जिसकी वजह से यहाँ पर नर्वसनेस हो सकती है, लेकिन नतीजों से पहले 132 के लेवल्स पर करीब 3.25% की गिरावट के साथ टुवर्ड्स डे लो ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आपकी राय क्या होगी?
मानसी देखिए ये स्टॉक के अंदर आपको बने रहने की सलाह रहेगी because काफी अच्छे ब्रेकआउट्स हम लोग को प्रीवियस सेशन में देखने को मिले थे। आज थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है। मुझे लग रहा है कि देखिए अगर इसका ओवरऑल रेंज की अगर मैं बात करूं तो 125 रुपए नीचे और 145 रुपए ऊपर, एक 20 रुपए का जो रेंज है उसमें स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो मुझे लग रहा है कि एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स को बिल्कुल होल्ड करके चलना चाहिए। इसके अंदर काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है 130 के करीब करीब काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मुझे लग रहा है तो वो स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करके चलना चाहिए और लॉन्ग्स को होल्ड करके चलना चाहिए। पोजिशन लिहाज पर 125 रुपए का आपका ओवरऑल स्टॉप लॉस रहेगा। अगर किसी को लॉन्ग भी करना है तो 125 रुपए के स्टॉप लॉस से करंट लेवल्स पर भी खरीदारी करने की सलाह रहेगी। 145 रुपए के ओवरऑल टारगेट है। चार्ट स्ट्रक्चर अभी भी बेहतरीन है इसके।
ठीक है, पॉजिटिव चार्ट स्ट्रक्चर है, अब भी अगर खरीदारी करनी है तो की जा सकती है। पॉलीमेडिक्योर कंपनी के नतीजे आए हैं और यहाँ पर देखिए मुनाफे में बढ़त देखने को मिली है, आय में भी बढ़त हमने देखी है। रोहित, मुनाफा 28 करोड़ से बढ़कर 35 करोड़ तक जाता दिखा है, आय 174 करोड़ से बढ़ी 200 करोड़ तक पहुंची है। ऑफकोर्स आज के बाजार में जो गिरावट है इसी के चलते स्टॉक में कोई एक्शन फिलहाल नहीं देख रहे हैं। इनफैक्ट 1% की गिरावट के साथ ये ट्रेड कर रहा है, लेकिन on the basis of results कोई राय देना चाहेंगे आप?
मानसी देखिए, अगर मैं ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात करूं तो ओवरऑल स्ट्रक्चर काफी क्लियरली अप है, because हम लोग देख रहे हैं कि एक स्टॉक जो है क्लियरली अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है। अगर मैं सपोर्ट्स की बात करूं तो स्टॉक के अंदर जो सपोर्ट है 470 के करीब करीब काफी अच्छा सपोर्ट है। एज ऑफ now मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं रहेगी because थोड़ा इलिक्विड काउंटर है, प्लस कोई ट्रेड निकल कर भी नहीं आ रहा है। तो मुझे लग रहा है कि अगर किसी के पास में एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स है तो उनको 470 465 का एक स्टॉपलॉस मेंटेन करके चलना चाहिए। अगर बाउंस आता है यहाँ से वापस तो मुझे लग रहा है कि 520 525 तक का वापस ये स्टॉक मूव कर सकता है। फ्रेश बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है मानसी यहाँ पर।
ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस की कंपनियों के नतीजों का ट्रेंड जो है एसबीआई लाइफ में भी जारी रहता हुआ दिख सकता है। अनुमान यही है कि नंबर्स पॉजिटिव आते दिखेंगे। रोहित, आपकी राय लाइफ इंश्योरेंस स्पेस पर एंड पर्टिकुलरली एसबीआई लाइफ पर, क्योंकि नतीजे आने वाले हैं आज।
मानसी I think मैं अगर एसबीआई लाइफ की अगर बात करूं तो एक फॉलिंग चैनल के अंदर जो है स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है, तो मुझे लग रहा है कि एज ऑफ now avoid करके चलना चाहिए। जब तक ये स्टॉक 780 के ऊपर ट्रेड नहीं करेगा इसमें कन्विक्शन नहीं आएगा, because structure as of now कहीं ना कहीं वीकनेस साइड में ज्यादा है टेक्निकली। तो मुझे लग रहा है कि एसबीआई लाइफ के अंदर आपको अवॉइड करके चलना चाहिए। जब तक ऊपर 780 के लेवल्स ब्रेक नहीं होंगे हम लोग फ्रेश तेजी नहीं देखेंगे। अगर ये स्पेस में अगर हम लोगों को कोई स्टॉक देखना है तो वो रहेगा HDFC life. HDFC life के अंदर काफी बेहतरीन सपोर्ट है 555 के करीब करीब, और वहां से हम लोग ने काफी स्विफ्ट मूव देखा है स्टॉक के अंदर। वॉल्यूम एक्टिविटी काफी बेहतरीन थी। मुझे लग रहा है कि HDFC life के अंदर हमें काफी बड़ा मूव 600 650 तक का देखने को मिल सकता है। तो as of now SBI life को अवॉइड करके चलना चाहिए, बट यस HDFC life के अंदर बिल्कुल बने रहना चाहिए लॉन्ग साइड में।
ओके, तो क्लियरली ये राय फिलहाल लाइफ इंश्योरेंस स्पेस में आपको मिलती हुई। इसके साथ ही एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, आप बने रहे। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। और Gujarat heavy chemicals limited GHCL के नतीजे आते हुए दिखे। एक बार तिमाही नतीजे आपके सामने रख देते हैं। कमजोर नतीजे हैं, आप देखिए मुनाफा 117 करोड़ से घटा है, महज 84 करोड़ का मुनाफा इस बार कंपनी ने पोस्ट किया है। वहीं आय के फ्रंट पर भी कटौती हुई है, 835 करोड़ से कंपनी की आय घटकर 806 करोड़ पर जाती हुई देखने को मिली है। एक बार एक्सपर्ट से राय लेते हैं। रोहित, GHCL नतीजे हर लिहाज से कमजोर हैं, फिलहाल हम कोई मूवमेंट देख नहीं रहे हैं। 162 के लेवल्स पर आज के सत्र में तेजी देख रहा था स्टॉक, अब भी तेजी कायम है, लेकिन कमजोर नतीजों के बल पर आपकी राय क्या होगी?
मानसी I think अगर मैं टेक्निकली स्ट्रक्चर की बात करूं तो स्टॉक जो है एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर ट्रेड कर रहा है डेली चार्ट पर, और इसका जो ब्रेकआउट है वो 169 170 के ऊपर ब्रेकआउट रहेगा। तो मुझे लग रहा है कि as of now current levels पर कोई ट्रेड नहीं लेना चाहिए, बट अगर वापस 169 170 के ऊपर अगर इंटरडे में निकलता है स्टॉक GHCL तो मुझे लग रहा है कि वहां पर आपको खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए। फ्रेश ब्रेकआउट हम लोग को देखने को मिलेगा वहां पर, और वहां से वापस हम लोग 200 रुपए की बात करेंगे फिर। तो करंट लेवल्स पर अवॉइड कीजिए, थोड़ा बाय अबव का स्टॉक है, 170 जैसे क्रॉस करता है वहां पर डेफिनेटली आप एंटर करके चल सकते हैं। उस टाइम आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 165 का स्टॉप लॉस रहेगा। पहला टारगेट 185, ओवरऑल टारगेट 200 रुपए का, बट 170 के ऊपर ही हम लोग खरीदारी करेंगे।
ठीक है, तो ये राय फिलहाल हमें मिलती हुई दिख रही है। इस बीच कुछ और स्टॉक्स जहां पर आज मूवमेंट है, इस पर आपसे राय जानना चाहूंगी। हिंडाल्को, इसको देखिए करीब 6% की गिरावट के साथ आज के सत्र में यहां पर ट्रेड हम देख रहे हैं। इसके चार्ट्स में कमजोरी आज क्लियरली देखने को मिल रही है, स्टीप डाउनफॉल है। पिछले 7 दिनों के ट्रेडिंग सेशन को अगर समझे तो यहाँ पर भी उतार चढ़ाव और गिरावट भरा माहौल देखने को मिला है। हिंडाल्को पर आपकी राय क्या होगी?
बिल्कुल मानसी, I think देखिए इसमें 169 का काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है हिंडाल्को के अंदर। अगर वो टूट जाता है नीचे तो मुझे लग रहा है कि एक शार्प फॉल हम लोग को देखने को मिल सकता है 145 रुपीज तक। तो 169 एक मेक और ब्रेक लेवल रहेगा, उसके नीचे अगर जाता है तो फ्रेश शॉर्ट करने की सलाह रहेगी। अगर एग्जिस्टिंग किसी के पास में शॉर्ट्स है तो उनको 169 पे शॉर्ट कवर करने की सलाह रहेगी। उसके नीचे सस्टेन करता है वापस आप शॉर्ट एंटर कीजिए, फिर एक बड़े फॉल के लिए हिंडाल्को जो है रेडी हो जाएगा। 169 एक मेक और ब्रेक लेवल है, 169 के सपोर्ट से एक बार बाउंस भी हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं हिंडाल्को के अंदर, बट 169 ब्रेक होगा तो एक बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिल सकता है मानसी।
ओके, चलिए इस बीच एस्ट्राजेनेका फार्मा से जुड़ी एक खबर है, खबर पॉजिटिव है। आप देखिए ऑक्सफोर्ड वैक्सीन ट्रायल के पॉजिटिव रिस्पांस मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। इन्होंने जो वैक्सीन ट्रायल की है इसके रिस्पांस जो है वो पॉजिटिव मिल रहे हैं। आपको बता दें ट्रायल के दौरान बुजुर्गों में भी इम्यून जो है वो मजबूत हुए थे, यानी कि इम्यूनिटी सिस्टम को जो बढ़ाने के लिए ट्रायल्स किए गए थे उसमें पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हुए दिख रहे हैं और बुजुर्गों की इम्यूनिटी में भी बढ़ोतरी यहाँ पर देखने को मिली है एस्ट्राजेनेका फार्मा। और इस बीच आप देखिए स्टॉक प्राइस में इसका एक इम्पैक्ट भी है, करीब 6% की बढ़त के साथ एस्ट्राजेनेका में ट्रेड देखने को मिल रहा है। 4480 के लेवल्स पर रोहित एक बार आपसे जानना चाहेंगे इस पर राय।
मानसी, I think current levels पर खरीदारी करने की सलाह रहेगी। काफी बेहतरीन ब्रेकआउट्स हम लोग को अभी देखने को मिल रहे हैं, वॉल्यूम एक्टिविटी काफी स्ट्रॉन्ग है। मुझे लग रहा है कि जब तक ये स्टॉक 4340 इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, एक बार वापस एक बार ऊपर की तरफ हम लोग 4600 4700 तक के लेवल्स भी बिल्कुल देखने को मिल सकते हैं। तो करंट लेवल्स पर लॉन्ग करने की सलाह रहेगी। 4700 4900 के ओवरऑल टारगेट्स के लिए 4340 ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा। बेहतरीन ब्रेकआउट से मिस नहीं करना चाहिए मानसी।
ओके, तो मजबूत फंडामेंटल्स हैं आप देखिए और एक न्यूज बेस्ड इंपैक्ट है जो कि हम देख भी रहे हैं। M&M finance एक बार क्विक कॉल आपके जानना चाहेंगे रोहित, नतीजों से पहले आप क्या राय देंगे?
मानसी, I think देखिए स्ट्रक्चर काफी वीक है M&M finance का। मुझे लग रहा है कि 128 का जो है इमीडिएट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, अगर वो ब्रेक कर जाएगा तो फ्रेश शॉर्ट करने की सलाह रहेगी। तो 128 रुपए के नीचे आप फ्रेश शॉर्ट करके चल सकते हैं। मुझे लग रहा है कि 125 120 तक ये स्टॉक गिर सकता है, उससे आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 130 का रहेगा। तो सेल बिलो का स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं मानसी। 128 के नीचे शॉर्ट कीजिए, 125 120 के टारगेट के लिए आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 130 का। चार्ट का structure as of now weak है।
ओके, तो weak chart structure M&M finance के फिलहाल देखने को मिल रहे हैं। मार्केट रडार को हम यहीं समेट रहे हैं। रोहित, शुक्रिया ये तमाम जानकारी के लिए, सवालों के जवाब देने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन आज हफ्ते का पहला कारोबारी सत्र और भारी गिरावट के बीच ट्रेड देखने को मिल रहा है। कई सारी उलझनें आपके दिमाग में होंगी इन गिरावट भरे बाजार में आप क्या करेंगे? महज 1.5 घंटा बचा है, इसमें आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए हम आपको बताएंगे फाइनल ट्रेड में। चंद मिनटों में फाइनल ट्रेड लेकर हम लौट रहे हैं। आप बने रहें Zee Business के साथ। नमस्कार।